Hello and welcome friend in my channel Pranab for you knowledge for everyone. जैसा कि मेरा पिछले सेशन में आपने देखा सरफेस रफनेस, सरफेस वेवीनेस के बारे में, तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो है R A, R Y, R Z, R M S value क्या होता है, कैसे इसको निकाला जाता है, यानी कि सरफेस रफनेस का पैरामीटर। तो चलिए आज का ये टॉपिक शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि मैंने पिछले क्लास में दिखा रहा था एक ड्राइंग कि मान लीजिए ये हमको एक ब्लॉक बनाना है जिसके हाइट 50 mm है। तो जैसा मैंने पहले कहा था कि 50 mm तो है, लेकिन क्या ये 50 mm हर जगह पे है? ऐसा नहीं है। हो सकता है कहीं ये 49.008 है, कहीं 50.004 है, कहीं 49.006, जैसा कि इसमें देखा गया। मतलब ये इस तरह से एक वेवीनेस या कर्वीनेस या रफनेस का होगा, क्योंकि आप 100% इसको एग्जैक्ट साइज में कभी भी नहीं ला सकते, वो इम्पॉसिबल है। तो ये इसी जो वेवीनेस है इसको मैं थोड़ा सा और जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये रफनेस हुआ और ये वेवीनेस के बारे में। इसको मैं बीच में एक अगर ग्राफ के थ्रू दिखाता हूँ तो ये पॉजिटिव साइड में और ये नेगेटिव साइड में। तो आइए थोड़ा सा और डेफिनेशन में देखते हैं। वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस। वाई एक्सिस में ये पॉजिटिव तरफ है और ये नेगेटिव तरफ, यानी ये जो टॉलरेंस के अपर साइड में और टॉलरेंस के लोअर साइड में। इसमें ये जो है ये इसका मीन लाइन है, जो ड्राइंग का मीन लाइन या रफनेस का जो मीन लाइन ये है। ये हो गया उसका मैक्सिमम ऑफ इरेगुलरिटीज, मतलब जो इरेगुलरिटीज है उसका जो मैक्सिमम हाइट है यहाँ से यहाँ तक, मतलब ये सबसे टॉप है, टॉप में ये इतना तक गया है, सबसे डाउन में ये इतना तक गया है, ये उसका मैक्सिमम हाइट ऑफ इरेगुलरिटीज है। अभी चलिए देखते हैं हम ये एक Ra value निकालने का फार्मूला निकालते हैं। ये लेते हैं वाई वन, ये हो गया वाई टू, ये हो गया वाई थ्री। इस तरह से हम Ra value निकालते हैं। कैसे? Ra यानी आर तो रफनेस हो गया, ए फॉर एवरेज यानी रफनेस का एवरेज, वो क्या हो गया arithmetic mean deviation divided by arithmetic average या एवरेज ऑफ ऑर्डिनेट्स, मतलब कितना इसमें गया है। <clears throat> जैसे y one, y two, y three, इस तरह से ये बहुत सारे हैं, तो हम y one, y two, y three dash y n तक ले लेते हैं इसका वैल्यू। और नीचे क्या आता है, जितना क्वांटिटी उतना नंबर, जो एवरेज हम निकालते हैं, क्योंकि ये एवरेज है Ra यानी रफनेस एवरेज। इसको हम थोड़ा और शॉर्ट फॉर्म में अगर लिखना चाहें तो हमको इस तरह से लिख सकते हैं। तो Ra निकालने का ये फार्मूला हो गया सरफेस का रफनेस का एवरेज, एवरेज वैल्यू। तो सेकंड क्या था, Ry। Ry value कैसे क्या है, जो मैक्सिमम हाइट है, यानी इरेगुलरिटीज जो मैक्सिमम मतलब जो सबसे ज़्यादा लेंथ में है, ये मैक्सिमम हाइट ऑफ इरेगुलरिटीज, मतलब यहाँ से यहाँ तक, यही हो गया उसका मैक्सिमम हाइट ऑफ इरेगुलरिटीज, इसको कहते हैं Ry। अभी देखते हैं Rz। Rz क्या हो गया, हम लेते हैं सब पाँच पॉइंट, यहाँ से यहाँ तक का पाँच हम पीक पॉइंट लेते हैं, टॉपेस्ट मतलब maximum height of irregularities H one, H two, H three, H four, H five, पाँच पॉइंट लेते हैं मैक्सिमम हाइट का, और पाँच पॉइंट हम लेते हैं लोएस्ट हाइट का, और फिर क्या करते हैं मैक्सिमम माइनस मिनिमम करते हैं, तो पाँच और डिवाइडेड बाय जो नंबर ऑफ क्वांटिटी हम लोग दिए हैं, तो इससे हमारा निकल जाता है Rz value. Arithmetic अंकगणितीय ये है, मतलब ये बाय न्यूमरिक वैल्यू से जो निकलता है उसका हो गया। अभी हम जाएँगे RMS value. RMS क्या हो गया, वो ज्योमेट्रिक वैल्यू होता है, रूट मीन स्क्वायर मेथड, यानी geometric area of the coordinates, coordinates का ज्योमेट्रिक एरिया है उसके ऊपर है। जैसे ये उसका फार्मूला हो गया, यानी y one square, y two square, y three square up to y n square divided by n और उसका स्क्वायर रूट। इसको हम शॉर्ट फॉर्म में और क्या लिख सकते हैं, समेशन वैल्यू में इस तरह से i equal to one से लेकर एन तक, तो ये हमारा निकल जाएगा RMS value. तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा कि ड्राइंग में सिंबल क्या होता है मशीनिंग का और उसका क्या मीनिंग होता है। तो thanks for watching.